नमस्कार दोस्तों, junglee ayurveda tips चैनल में आपका स्वागत करते हैं। आज आप सभी के बीच में फिर से हाजिर हैं एक ऐसे जंगली जड़ी बूटी पेड़ के साथ में जिसका नाम है गुलर। आज आपको दिखा रहे हैं गुलर, तीन प्रकार के गुलर। यूट्यूब चैनल में अभी तक किसी ने नहीं दिखाया होगा। एक एक करके तीनों गुलर को आपको दिखाते हैं। ये पहला गुलर जो जंगली गुलर है, ये भी गुलर है, लेकिन ये दूसरे प्रकार के गुलर है और ये फल जो है ये सबसे ज़्यादा खाया जाता है और सबसे ज़्यादा गुणकारी और औषधि पौधा यही गुलर है, जिसके फूल को किसी भी स्त्री को खिला दिया जाए तो बच्चे ठहर जाते हैं, ऐसा इसके गुण माने जाते हैं। आगे फिर दिखाते हैं तीसरा गुलर। ये है तीसरा गुलर जिसे यूट्यूब चैनल अक्सर दिखाते रहते हैं और आम भाषा में इसे डूमर भी बोलते हैं, जो अक्सर गांव देहात हर जगह पाए जाते हैं। बड़े-बड़े पेड़ होते हैं और बड़े-बड़े फल भी होते हैं और अक्सर जो यूट्यूब चैनल में दिखाया जाता है यही गुलर। लेकिन अभी जो हमने दिखाया दो प्रकार के गुलर, ये जंगली गुलर है और ये अक्सर जंगलों में पाया जाता है, जो सबसे ज़्यादा कीमती और प्रभावशाली गुणों में एक माना जाता है। और आज हम इन तीनों के बारे, तीनों की विशेषताएं एक एक करके बताते हैं आपको। जी हाँ दोस्तों, आप इसे पहचान लें। इसके इस तरह से आपके पास में लतर होते हैं, पेड़ से सीधा निकला हुआ है ये लतर और लतर में ही इसके फल लगते हैं। ये एक जंगली गुलर है। हमने एक पेड़ है जिसमें फल पक चुके थे, इसके सारे जंगली बैल बकरी ये सब खा चुके हैं। इसके भी इस तरह से लतर हैं और ये सामने पेड़ है, इसको बोलते हैं गुलर। जी हाँ दोस्तों, और इस तरह से आपका इधर भी देख रहे हैं, ये आपका इधर है और इस तरह से आप देख रहे हैं इसके भी फल लगे हुए हैं और इस तरह से इनके भी लतर हैं, आप देख रहे हैं इस तरह से ये लतर लगे हुए हैं। उधर लतर से नीचे इस तरह के देख रहे हैं, लतर में काफी जबरदस्त फल लगे हुए हैं। ये अभी पकेगा, लाल लाल होगा और इसका जबरदस्त, मैंने भी खुद इसे खाया है, बहुत ही शानदार मीठा लगता है, क्योंकि ये आपको अंदरूनी ताकत प्रदान करता है इसके मीठे फल, और मुंह से लार नहीं आने देता है। और इसके फायदे जानकर आप भी दंग रह जाइएगा। अगर आप अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर ले, लाइक कर दो और बेल बटन को दबाएं। अभी तक मेरा चैलेंज है, गुलर तीन तरह का होता है जो आज तक यूट्यूब चैनल में किसी ने नहीं दिखाया होगा। जी हाँ दोस्तों, तीनों को गुलर ही बोला जाता है, लेकिन एक डायरेक्ट बड़े-बड़े फल होते हैं जो डूमर बोलते हैं, जो अक्सर यूट्यूब चैनल पे मिलेंगे और आम जिंदगी में भी डूमर को ही दिखाया जाता है।
और एक होता है ये जो जड़ निकल के आपके सामने है, ये भी डूमर की तरह गुलर है, लेकिन हम इसे जंगली गुलर कहते हैं। और इसके फल डूमर से भी जबरदस्त स्वाद लगते हैं। ये डूमर का भी बाप है। और ये जो फल होते हैं लाल किस्म के, अभी इसमें पका नहीं है, ये जो पेड़ था इसमें पक गया था, खत्म हो चुका है। ये जैसे ही पकता है तुरंत इसे बहुत सारे बैल, बकरी, मनुष्य भी इसे खा जाते हैं, बहुत ही शानदार लगता है। और ये जो है, मेरा दावा है, मेरा चैलेंज है कि डूमर में भी पत्ते तोड़ने से दूध आते हैं। और एक सब्जी अभी आपको हम तीनों का पत्ता भी दिखाएंगे और आपको फल भी दिखाएंगे। तीनों में दूध आता, इसके फल को तोड़ने से भी आपके पास दूध आएंगे। आपको दिखाते हैं, आप देख लीजिए। इस तरह से देखिए, ये पका हुआ नहीं है, इसके जो फल है इसमें भी देखिए दूध आ रहा है। यह भी बहुत बड़ा होगा, बहुत ज्यादा भी बड़ा नहीं होगा, लेकिन ये डूमर और गुलर जिसको आप लोग जानते हैं वो ये डूमर नहीं है, लेकिन इसे गुलर ही बोला जाता है। लेकिन हम लोग इसे गांव में अक्सर जो है इसे जंगली डूमर बोलते हैं। और इसके बहुत ज्यादा मात्रा में इसका फल लगता है इसे लतर पे, देख रहे हैं बहुत ज्यादा मात्रा में। तो मेरा दावा है कि इसके फल में भी दूध निकलते हैं, डूमर में भी निकलते हैं, और इसके और एक किस्म के होते हैं वो भी दिखाएंगे, उसमें भी निकलते हैं। डूमर के पत्ते तोड़ने से भी दूध निकलते हैं, और अभी और एक डूमर किस्म के होते हैं उसको भी तोड़ने से पत्ते तोड़ने से दूध निकलते हैं, और इसके पत्ते को भी तोड़ने से निकलते हैं, उसके डाली काटने से भी दूध निकलते हैं, उसमें भी इसमें भी निकलते हैं। लेकिन सबसे मजेदार बात, सबसे जबरदस्त आयुर्वेद के रूप में सबसे ज्यादा कोई कारगर है तो ये है दोस्तों, जिसे आज तक यूट्यूब चैनल और आम आदमी देख नहीं पाया और ना समझ पाया है, जिसे आज आपको हम बताना चाहते हैं। क्योंकि अभी तक आप सभी के बीच में जंगल में ऐसे जड़ी बूटी अक्सर नहीं मिलते हैं। आयुर्वेद का मतलब ही होता आयु प्लस वेद, आयुर्वेद, उम्र को बढ़ाने वाला साइंस। और आज इसी आयुर्वेद के बारे आज हम आपको फिर से बता रहे हैं कि अगर इसके चूर्ण को, इसके फल को अगर कोई महिला अगर इसे दूध के साथ मिश्री मिला करके सेवन केवल मात्र कर ले तो उसका सफेद परदर की बीमारी खत्म। जी हाँ दोस्तों, या तो फिर किसी तरह की बवासीर की समस्या है। कई बार बवासीर में लोग इतने परेशान रहते हैं, बता नहीं सकते। तो कई बार जो है क्या करना चाहिए, बवासीर में बहुत पीड़ा होती है, मलद्वार में बढ़ जाता है, तो आप जान लें कि गुलर के पत्ते को आप जैसे तोड़ते हैं दूध निकलता, उसी तरह इसके पत्ते को जब आप तोड़ेंगे तो दूध निकलेगा। जी हाँ दोस्तों, और जब दूध निकलेगा तो उस दूध को रुई में भिंगा करके अगर मल द्वार में फोड़ा हो गया, फुंसी हो गया है, तो वहां पे आप लगा दें, वो धीरे धीरे सूख जाएगा। और इसके दूध को, यानी डूमर के दूध को या इसके दूध को पानी में 20-25 बूंद मिला करके नियमित 3-4 दिन सेवन करें तो उसे बादी बवासीर, खून आना, ये सब ठीक हो जाएगा। ऐसे ही ये जो गुलर है, इसको, इसके जो फल है, डूमर से भी बाप है इसका। इसका जो फल है, ये पकने के बाद इसको कोई व्यक्ति पका हुआ फल को खा ले तो मेरे दोस्त बिलीव नहीं करेंगे, विश्वास नहीं करेंगे, उसकी यौवन शक्ति, अंदरूनी ताकत, यानी सेक्सुअल प्रॉब्लम, उसे सेक्स करने की क्षमता बढ़ जाती है। इतना जबरदस्त इसके फल हैं और इतना स्वाद लगता है इसका जो फल है। डूमर का तो अल्टर टाइप का, अजीब टाइप का लगता है, लेकिन इसका स्वाद बहुत ही शानदार होता है। और ये खास बात है, ये जंगल में ही पाए जाते हैं। डूमर कहीं भी मिल जाएगा, गांव में भी मिल जाएगा, लेकिन ये गांव में नहीं मिलता। खासकर हमने देखा है ये अक्सर जंगल में ही पाए जाते हैं। और एकदम इसके जड़ में भी, इसके जो पौधे होते हैं ना, इसका जड़ में भी इस तरह से आपको फल लगते हैं। आपको दिख के इस तरह से इसके जो है जड़ होते हैं, जमीन पे सटा हुआ, आप देख रहे हैं जमीन पे सटा हुआ इसके फल उल लगे रहते हैं। अभी इस तरह से जड़ लगे हुए हैं, इस तरह से इसके पौधे हैं, इसके आप देख रहे हैं पेड़। और ये आपको सामने दिखा रहे हैं, ये जो पेड़ है यही पेड़ ये आप देख रहे हैं, ये भी गुलर है, लेकिन ये जड़ पे नहीं फलता, ये डायरेक्ट फलता है। और अभी गांव में अक्सर मैंने भी इसका फल खाया है, इसका फल उससे अलग है, इसका लत्तर पे नहीं होता है। अगर देखा जाए तो ये डायरेक्ट इसमें फल लगे हैं पौधे पे। और ये एक तरह से ये फल नहीं है, एक तरह से ये फूल है, फूल। इसमें फूल होता ही नहीं है, गुलर में तो फूल होता ही नहीं है, ये फूल ही इसका फल है। और एक तरह से देखा जाए तो वो जो है वहां पे वो भी एक फूल है और फूल ही उसका फल है। तो इस तरह से ये जो फूल है इसके कई लोग सेवन करते हैं। इसके सेवन से महिलाओं में भी बहुत तरह के माँ नहीं बन पाती। ये जो आप देख रहे हैं, अक्सर जो है इसके जो फूल होते हैं, इसके जो फूल होते हैं, अगर इसको डूमर के यानी गुलर के भी फूल को या इसके फूल को, बल्कि ये जंगली वाला है, इसे ज्यादा चमत्कार होता है। किसके लिए? जैसे कई बार महिलाएं मां नहीं बन पाती है, कैसे? उनकी पीरियड की समस्या रहती है, बच्चे तो ठहर जाते हैं लेकिन बार बार वो मिसक्रेज हो जाता है, बच्चेदानी फैल जाने से अक्सर बच्चे नहीं ठहरते। इसको पिला दीजिए, इसको खिला दीजिए सब्जी, या इसको पीस करके दूध में मिला करके, या फिर ऐसे इसको खिला दीजिए, बच्चे उसे मिसक्रेज नहीं होगा, यानी उसके बच्चे जो है कभी नहीं गिरेंगे, गर्भ धारण हो जाएगा। ऐसी इसमें इतनी आयुर्वेद क्षमता, ऐसे आयुर्वेद गुण है, आप इसे पहचान लें। और इसके पत्ते अलग हैं, इसके पत्ते अलग हैं, आप देख रहे हैं इसके पत्ते इस तरह से हैं। ये जो पत्ते हैं इसके जो पत्ते हैं डूमर से अलग हैं। और इसको जब आप तोड़ेंगे तो इसमें भी दूध आएगा। देख रहे हैं इसमें भी, देख रहे हैं आपको सामने, इसमें भी दूध आ रहा है। तो ये जो है, लेकिन ये डूमर नहीं है, डूमर के जैसा है। और इस तरह से इसको जब आप तोड़ेंगे ना इसके फल को, तो इसमें भी आपके दूध आएंगे। जी हाँ दोस्तों, देख रहे हैं इस तरह से इसमें भी दूध आ रहा है। आप देख रहे हैं इस तरह से इसके फल होते हैं जिसको अक्सर खाए जाते हैं। ये बिल्कुल इसका डूमर के आकार का है, लेकिन ये डूमर नहीं है, यानी ये गुलर नहीं है, गुलर के जैसा है। इसके फूल हैं और इस फूल को ही उपयोग किया जाता है। तो अभी आपको हमने दिखाया जंगली डूमर, फिर ये डूमर, फिर ओरिजिनल डूमर लेके आपको चलते हैं। तो बने रहें यूट्यूब चैनल पे। ये है आपका डूमर जिसकी आपकी तलाश थी, जिसको आप यूट्यूब चैनल में अक्सर देखते हैं। ऐसे बड़े बड़े पेड़ होते हैं और इसके पेड़ में जो है उसी तरह पे जैसे अभी आपने देखा फल, लेकिन इसके फल लतर पे नहीं होते, ऐसे तने पे ही फल लगे होते हैं। और फल यानी इसके फल होते नहीं है, वही फल ही इसका फूल है, इसके फूल होते ही नहीं है। तो आज आपको इसके बारे हम बताते हैं, सबके बारे विस्तार से। बने रहें यूट्यूब चैनल में। अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो जल्द से जल्द चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सबसे पहले तो जान लीजिए डूमर दूध निकलता है, इसलिए इसके दूध के फायदे बहुत हैं। पहला पाइल्स में, गैस में, कब्ज में इसके फल को या इसके सब्जी को जब आप पका के खाएंगे तो हमेशा पेट साफ रहेगा और कब्ज, गैस जैसे बीमारी नहीं होगा। महिलाओं की सफ़ेद प्रदर, इन सब समस्याओं को ख़त्म करता है। लेकिन उससे भी बढ़िया जो है आपके ये वाले हैं, इनके जो फल होते हैं, सबसे खास बात क्या होती कि जो बच्चेदानी फैल जाते हैं, जिसके वजह से बच्चे मिसक्रेज हो जाते हैं, बच्चे नहीं ठहरते हैं कई सालों से, उसके जगह पे इसके सब्जी या इसको चूरन बना के दूध के साथ लेने से बहुत ज़बरदस्त काम करता है। हार्ट के ब्लॉकेज को खोलता है, शुगर जैसे चीज़ों को नॉर्मल रखता है, ये ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाता है, ये सेक्सुअल बीमारी को ज़बरदस्त ठीक करता है, नापुंसकता को ठीक करता है। उसी तरह ये फल है जो उससे ज़्यादा नापुंसकता को ठीक करता है। ये आयुर्वेद में सबसे ज़्यादा मान्यता इस जंगली गुलर की है और यही वो गुलर है जो आयुर्वेद में सबसे ज़्यादा बेनिफिट पहुंचाता है, क्योंकि इसके जो फल होते हैं, ये मीठे फल जो भी सेवन करेगा उसके धात, सफ़ेद प्रदर तो ठीक करता ही है और गुलर भी ये करता है, लेकिन इसमें ज़्यादा पावरफुल है, जैसे सेक्सुअल प्रॉब्लम को ठीक करने में या फिर कब्ज को मिटाने में या फिर हार्ट के ब्लॉकेज को खोलने में, क्योंकि इसका जो पौधा होता है ये दूध निकलता है, इसके फल में भी दूध होता है, तो शुगर को भी ये मेंटेन रखता है। ये जो है मुंह महकने नहीं देता है। अगर किसी तरह का दांत में प्रॉब्लम है तो इसके जो दूध होते हैं उनको आप दांत में जहाँ पे सड़ रहा है वहाँ पे डाल दें तो कीड़ा मर जाएगा और दांत को भी ठीक रखता है, मुंह को भी साफ रखता है। इसके दतुअन भी कर सकते हैं। गूलर खासकर खुजली हो गया, चर्म रोग हो गया, सफ़ेद दाग हो गया, इन सब में बहुत ही ज़बरदस्त काम करता है। इसका सब्जी खिलाएं, महिलाओं को तरह तरह की बीमारी होती है वो कभी नहीं होगा। और इसके दूध को जहाँ चर्म रोग है, खुजली होता है, वहाँ पे इसको लगा सकते हैं। और इसके अलावा आप इसका जो है सब्जी बना के भी खा सकते हैं, बहुत ही शानदार लगता है। इसका सब्जी एक बार खा लिए तो मटन भूल जाइएगा, इतना ज़बरदस्त इसका फ़ायदा है। और ये सेक्सुअल नापुंसकता इन सब बीमारियों को तो जड़ से ख़त्म करता है। ये एक ऐसा पौधा है, इसका फूल ही फल है और इसका फूल का तरह तरह का व्यंजन बना के खा सकते हैं। तो मेरे।